Febuget 40 tablet एक एंटी गाउट मेडिसिन है। इसका यूज ब्लड में बढ़े हुए यूरिक एसिड के लेवल के इलाज करने के लिए किया जाता है। गठिया के कुछ केसेस में जोड़ों में सूजन आती है, जबकि अदर बीमारियों में यह नहीं आती। ये यूरिक एसिड नाम के क्रिस्टल के कारण होता है। ये यूजुअली पैर की बड़ी उंगली को अफेक्ट करता है। इसके साथ ही यह घुटने, पैर, हाथ, कलाई और कोहनी आदि जोड़ों में भी पाया जाता है। गठिया किसी को भी अफेक्ट कर सकता है, लेकिन यह महिलाओं के कंपेयर में पुरुषों में पहले होता है। यह बीमारी महिलाओं में मीनोपोज के बाद शुरू होता है और महिलाओं में मीनोपोज तब होता है जब किसी महिला को लगातार 12 महीनों तक पीरियड नहीं आते और यह महिलाओं में 45 साल से 55 साल के बीच में शुरू होता है, लेकिन कभी-कभी यह सिचुएशन 40 के आसपास की महिलाओं में भी देखी जाती है। तब इस टाइम महिलाओं को गठिया की बीमारी हो सकती है। महिलाओं के कंपेयर में पुरुषों को गठिया होने की पॉसिबिलिटी 3 गुना ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि उनके शरीर में यूरिक एसिड का लेवल ज़्यादा होता है और महिलाएं मेनोपॉज के बाद इन यूरिक एसिड के लेवल तक पहुंचती हैं। यह टैबलेट शरीर में यूरिक एसिड के प्रोडक्शन को कम करके काम करता है, जिसके कारण आपको गठिया की बीमारी से छुटकारा मिलता है। तो अब बात करते हैं कि आप इस टैबलेट को कैसे यूज़ करेंगे। आप इस टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना भी ले सकते हैं। जब आपको गाउट का दौरा नहीं पड़ रहा हो तब भी आपको इसे अपने डॉक्टर के सलाह के अकॉर्डिंग लेते रहना चाहिए। यदि आप इसको लेना बंद कर देते हैं तो आपके जोड़ों में ज़्यादा क्रिस्टल बनने के कारण आपके लक्षण और भी बिगड़ सकते हैं, इसलिए बिना डॉक्टर के एडवाइस के कुछ भी ना करें। तो अब बात करते हैं इस टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। जब आप इस दवा को पहली बार लेना शुरू करते हैं तो आपको गठिया के सिम्टम्स में सीरियस दर्द, गर्मी, जोड़ों में लालिमा, सिर दर्द, दस्त, मतली और स्किन पर लाल रैशेस का एक्सपीरियंस हो सकता है। बट फिर भी आप इस दवा को लेना बंद ना करें, क्योंकि आपका डॉक्टर इन लक्षणों को कम करने के लिए या रोकने के लिए हेल्प करने के लिए कुछ पेन किलर या कोई अदर दवाएं दे सकते हैं। तो अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.